Hello everyone, welcome to the ExamTym. So यार हम लोग आज कंटिन्यू करने वाले हैं अपने मनी एंड बैंकिंग के पार्ट सेकंड को। ये वीडियो CUET UG aspirants के लिए भी यूजफुल है, मतलब बेसिकली उनके लिए तो बनाया ही जा रहा है, साथ ही साथ पीजी एस्पिरेंट्स भी देख सकते हैं, उनके लिए भी ये हेल्पफुल होने वाला है। वैसे मैं उनके लिए सेपरेट वीडियोस लाऊंगा, बैंकिंग का जो उन लोग का सब्जेक्ट है, मनी बैंकिंग कह लो या फिर बैंकिंग अलग से यूनिट जो दे रखा है उसके लिए मैं अलग से वीडियोज़ लाऊंगा, लेकिन फिलहाल के लिए वो इससे भी हेल्प ले सकते हैं अपने स्टडीज़ में। सो, आज का टॉपिक हमारा होने वाला है बैंकिंग का इंट्रोडक्शन। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें करूंगा और कोशिश करूंगा यूजी कोर्सेज के अकॉर्डिंग मैं इसे कवर अप करवा दूं। पीजी में कुछ एक्स्ट्रा बातें हैं उसको हम लोग अलग से वीडियो लेक्चर्स में कवर अप करेंगे। तो बेसिकली ये इकोनॉमिक्स डोमेन, जिन बच्चों का इकोनॉमिक्स डोमेन है उनके लिए ये है। समझ गए? स्टार्ट करते हैं अपने आज के सेशन को। और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो, मुझे पहली बार देख रहे हो तो चैनल को यार सब्सक्राइब कर लो, अपने दोस्तों के साथ वीडियोस को शेयर करो सो that उन्हें भी पता चल पाए कि इस चैनल पे CUET UG and PG courses के लिए तैयारी करवाई जाती है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं बैंकिंग के बारे में। आसान भाषा में अगर मैं तुम्हें समझाऊं कि बैंकिंग है क्या, बेसिकली बैंक्स है क्या, सबसे पहले ये समझना इंपॉर्टेंट हो जाता है। बैंक एक ऐसी इंस्टीट्यूशन है जहाँ पे हम अपने पैसे जमा करवाते हैं, लेमैन लैंग्वेज में, आसान भाषा में हम ये कह सकते हैं। लेकिन अगर तुम एक टिपिकल डेफिनेशन को देखो तो बैंक को डिफाइन किया गया है एज अ इंडस्ट्री, जहां पे कैश हैंडल किया जाता हो, क्रेडिट्स हैंडल किए जाते हो और अदर फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस होते हो। ठीक है, तो बैंक्स बेसिकली करते क्या है, हमें एक सेफ प्लेस प्रोवाइड करते हैं जहां पे हम अपने कैश को स्टोर कर पाते हैं एज वेल एज क्रेडिट को स्टोर कर पाते हैं। वो हमें वेरियस अकाउंट्स ऑफर करते हैं, जैसे कि सेविंग अकाउंट, ठीक है, अ, फिर कह लो fixed deposit account, current account और वेरियस फैसिलिटीज़ भी प्रोवाइड करते हैं जैसे ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। और साथ ही साथ ये हमें certificate of deposit, checking accounts, बहुत सारे फैसिलिटीज़ ऑफर करते हैं। तो बैंक्स बेसिकली हमें ये सारे बेनिफिट्स इसलिए प्रोवाइड करते हैं क्योंकि उनका भी इसमें बेनिफिट होता है। हम बैंक्स में अकाउंट ओपन करवाते हैं, उनकी एक रीच बढ़ती है, वो ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स तक पहुंच पाते हैं। तुम, तुमने मान लो तुमने बैंक में जाकर एक लाख रुपए डिपॉजिट करे, तो तुम्हें क्या लगता है वो बैंक उस एक लाख के डिपॉजिट का कुछ नहीं करने वाली है? गलत सोच रहे हो। बैंक उस एक लाख रुपए के लोन तैयार करेगी, लोगों को लोन देगी, जिसे पचास हज़ार की नीड होगी वो पचास हज़ार उसे लोन दे दिया करेगी। तो बेसिकली बैंक तुम्हारे डिपॉजिट से भी पैसे कमाती है, उससे पैसे बनाती है। समझेंगे आगे। जो बैंक वर्ड है, जान लो हिस्ट्री, बैंची वर्ड से डिराइव हुआ है। ओल्डन डेज में जो ट्रेडर्स होते थे इटली के, वो कहीं ना कहीं जो एक जॉब होता है पैसे के लेन देन का, उसको परफॉर्म करते थे। कौन? इटली के ट्रेडर्स। तो उनको नाम दिया जाता था बैंची और बैंचेरी। According to some people bank जो है वो एक ग्रीक वर्ड से भी डिफाइन हुआ है जो कि बैंक्यू है। समझ गए इस चीज को?
क्लियर है? Basic introduction to the banking. अब अगर मैं बात करूँ फंक्शंस ऑफ बैंक की, तो बैंक के दो फंक्शंस होते हैं। सबसे फर्स्ट है प्राइमरी फंक्शन और दूसरा होता है सेकेंडरी फंक्शंस। तो प्राइमरी फंक्शन की अगर मैं बात करूँ तो इसमें सबसे फर्स्ट आ जाता है एक्सेप्टिंग डिपॉजिट्स। डिपॉजिट्स जो तुम दे रहे हो, जो पैसे तुम दे रहे हो, उसे सेविंग अकाउंट में, फिक्स्ड अकाउंट में, करंट अकाउंट में या फिर रिकरिंग डिपॉजिट्स भी तुम बोल सकते हो। दूसरा फंक्शन इसी का हो जाता है, मतलब प्राइमरी फंक्शन में ही ग्रांटिंग एडवांसेस। मतलब granting advance in the sense कि बैंक क्या करती है, लोन्स प्रोवाइड करती है, ओवर ड्राफ्ट फैसिलिटीज प्रोवाइड करती है, कैश क्रेडिट प्रोवाइड करती है, सीसी मैं लिख रहा हूँ, और डिस्काउंट करती है हमारे बिल्स को हमारे बिहाफ पे। तो बेसिकली ये क्या है, ग्रांटिंग एडवांसेस। तो प्राइमरी फंक्शन में दो फंक्शंस याद रखना है, एक्सेप्टिंग डिपॉजिट्स, दूसरा ग्रांटिंग एडवांसेस। वहीं अगर मैं बात करूं सेकेंडरी फंक्शन की, तो सबसे फर्स्ट इसमें आ जाता है एजेंसी फंक्शंस। मतलब बैंक हमारे बिहाफ पे और भी बहुत सारी कामें करती है, समझेंगे ये करके। और इसी में दूसरा आ जाता है यूटिलिटी फंक्शंस। इसमें जैसे कि लॉकर फैसिलिटी हो गया, ड्राफ्ट फैसिलिटी हो गया, प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स हो गए, बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। तो ये बेसिकली क्या है, बैंक्स के सेकेंडरी फंक्शंस आ जाते हैं। अगर प्राइमरी की अगर मैं बात करूं तो सबसे फर्स्ट इसमें आता है एक्सेप्टिंग डिपॉजिट्स, और ये बेसिकली चार अलग-अलग डिपॉजिट्स हो सकते हैं। सबसे फर्स्ट इसमें आ जाता है सेविंग डिपॉजिट। अगर मैं बात करूं सेविंग डिपॉजिट्स की, तो ये जनरली एक मिडिल क्लास इनकम जो होता है, मतलब मिडिल इनकम ग्रुप जो है, मिडिल क्लास के जो लोग हैं बेसिकली वो ओपन करवाते हैं। उनके अंदर एक सेविंग की हैबिट डेवलप करने के लिए ये डिपॉजिट लाया जाता है। This type of deposits encourages saving habit among the public, क्योंकि यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होता है ना, ये कम होता है। किसके कंपैरिजन में? फिक्स्ड अकाउंट के कंपैरिजन में। जनरली चार परसेंट अगर तुम पैसे यहाँ जमा करवा रहे हो इस अकाउंट में, तो तुम्हारे पैसे पे तुम्हें चार परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट मिल रहा होता है, जो कि रिलेवेंट नहीं है, ज़्यादा मिलना चाहिए। यहाँ पे विड्रॉ कभी भी हम कर सकते हैं अपने बैंक अकाउंट से जाकर। हम गया, हमने, हम, हम गए एटीएम से, हमने कार्ड वहाँ पे स्वाइप करा, एटीएम पिन डाला, अमाउंट जितना भी होगा वो हमने विड्रॉ कर लिया। अब ये सिंगल नेम पे भी ओपन किए जा सकते हैं या फिर जॉइंट नेम पे। हो सकता है तुम दो लोग हो तो दो लोगों के नाम पे भी ये अकाउंट ओपन करवाए जा सकते हैं। फिक्स्ड डिपॉजिट की अगर मैं बात करूं तो फिक्स्ड कहीं ना कहीं तुम्हें लग रहा होगा एक इकट्ठा अमाउंट यहाँ पे हमें डिपॉजिट करना होता है for a specific period of time. We can say that six month, one year, two year, ten years and hundred years. We can say that hundred years काफ़ी लंबा हो जाता है, होता नहीं है जनरली डिपॉजिट, लेकिन छः महीने, दो साल, पाँच साल, दस साल तो हो ही सकता है।
यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है ये कहीं ना कहीं हाई होता है in comparison of saving deposits. यहाँ पे विड्रॉल तुम कभी भी नहीं कर सकते हो जब तक तुम्हारी पीरियड की एक्सपायरी ना हो जाए। तुम्हारा जो पीरियड है, जिस पीरियड के लिए तुमने डिपॉजिट करा है amount under fixed deposit account, वो पीरियड जब तक एक्सपायर ना हो जाए तब तक यहाँ पे अमाउंट अमाउंट विड्रॉ करना इज नॉट पॉसिबल. समझ गए डिफरेंस क्या है फिक्स्ड डिपॉजिट और सेविंग डिपॉजिट्स में। वहीं अगर मैं बात करूं करंट डिपॉजिट की, तो ये जनरली अकाउंट कौन ऑपरेट करते हैं? बिजनेसमैन, पैसे वाले तुम बोल सकते हो। यहाँ पे विड्रॉल कभी भी किया जा सकता है। यहाँ पे इंटरेस्ट पे नहीं किया जाता है, बल्कि उनसे सर्विस चार्जेस लिए जाते हैं। किनसे? अकाउंट होल्डर से, क्योंकि उनको यहाँ पे ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी मिल रहा होता है। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी क्या होता है? मान लो तुम्हारे अकाउंट में पैसे नहीं है, तो बैंक अलाउ करती है कि तुम सर्टेन लिमिट तक पैसे बैंक से एज अ क्रेडिट ले सकते हो, इमीडिएट ले सकते हो। तो इसके बदले बैंक चार्जेस लेती है, इंटरेस्ट वगैरह कुछ अमाउंट चार्ज करती है, सर्विस चार्ज करती है। तो करंट डिपॉजिट में हमें कस्टमर्स को इंटरेस्ट नहीं मिलता है, बल्कि हमें उन्हें कुछ ना कुछ अमाउंट्स पे करने होते हैं। अब अगर मैं बात करूं रेकरिंग डिपॉजिट की, तो ये सैलरीड पर्सन के द्वारा या फिर पेटी ट्रेडर्स, जो छोटे-छोटे ट्रेडर्स होते हैं, उनके द्वारा ऑपरेट किया जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कुछ अमाउंट हर एक पीरियड पे डिपॉजिट किया जाता है और ये विड्रॉ तभी पॉसिबल हो पाता है जब वो पीरियड एक्सपायर हो जाए, जितने पीरियड के लिए हमने अमाउंट डिपॉजिट करा है। तो बेसिकली ये चार टाइप के डिपॉजिट्स मैंने तुम्हें यहाँ पे बताए। दूसरे फंक्शंस की अगर मैं बात करूँ तो आ जाता है ग्रांटिंग लोन्स एंड एडवांसेस। तो बैंक यहाँ पे क्या करती है, बिजनेस को या फिर किसी इंडिविजुअल्स को लोन्स प्रोवाइड करती है और उसके बदले बैंक इंटरेस्ट रेट चार्ज करती है। तो उसी को यहाँ पे हम लोग क्या बोलते हैं, लोन्स एंड एडवांसेस। इसके अंदर ओवरड्राफ्ट हो सकते हैं, कैश क्रेडिट्स हो सकते हैं, लोन्स हो सकते हैं एंड डिस्काउंटिंग हो सकता है किसका, बिल ऑफ एक्सचेंज का। समझ गए? चलो सेकेंडरी फंक्शन की अगर मैं बात करूं तो बैंक यहाँ पे कुछ सेकेंडरी फंक्शन भी परफॉर्म करती है और उन फंक्शंस को नाम दिया जाता है नॉन BANKING फंक्शन। जैसे कि एजेंसी फंक्शन। यहाँ पे बैंक क्या करती है, कस्टमर के लिए एज अ एजेंट की तरह काम करती है। जैसे तुम्हारे बिहाफ पे बैंक ने किसी और खाते में फंड्स ट्रांसफ़र कर दिए, तुम्हारे बिहाफ पे तुम्हें टाइम तुम्हारे पास नहीं है और किसी बंदे से चेक कलेक्ट करना है या किसी कंपनी से चेक कलेक्ट करना है, बैंक तुम्हारे बिहाफ पे चेक कलेक्ट कर लेगी, तुम्हारे बिहाफ पे पेमेंट करेगी, तुम्हारे पोर्टफोलियो को मैनेज करेगी और कलेक्शंस करने हैं वो भी कर लेगी और कुछ अन्य प्रकार के भी फंक्शंस होते हैं वो भी बैंक परफॉर्म करेगी। तो अब क्वेश्चन आता है, क्या बैंक इसे फ्री ऑफ कॉस्ट करेगी? इट मीन्स मुफ्त में काम करेगी? नहीं यार, बैंक क्यों, तुम्हें लगता है बैंक मुफ्त में काम करेगी? नहीं, बैंक इसके बदले कुछ ना कुछ तुमसे सर्विस चार्जेस लेगी।
समझ गए? वहीं अगर मैं बात करूँ यूटिलिटी फंक्शंस की, तो ये बेसिकली एक जनरल फंक्शन हो जाता है जिसमें कि ड्राफ्ट इशू करे जाते हैं, लेटर ऑफ क्रेडिट्स होते हैं, लॉकर फैसिलिटी मिल जाता है, शेयर्स को अंडरराइट किया जाता है और भी कुछ अन्य प्रकार के फंक्शंस हो जाते हैं। तो ये रहा बैंक का प्राइमरी और सेकेंडरी फंक्शंस जो कि मैंने अभी फिलहाल तुम्हें एक्सप्लेन करा है। चलो अब स्टार्ट करते हैं विथ कमर्शियल बैंक। देखो C U E T U G exams के लिए जिनका भी इकोनॉमिक्स डोमेन है, कोई खास ज़्यादा ह्यूज सिलेबस नहीं है तुम्हारा, बहुत ही छोटा सिलेबस है, तो फटाफट मैं कवर करवा दूंगा। अब अगर मैं बात करूं कमर्शियल बैंक की, तो ये वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो कि परफॉर्म करते हैं डिपॉजिट्स एक्सेप्ट करना और जनरल पब्लिक को, आम जनता को लोन्स प्रोवाइड करती हैं। तुम पैसे लेकर जाओगे, बोलोगे बैंक भाई साहब मुझे पैसे आपके अकाउंट में डलवाने हैं, बोलेगा बिल्कुल भाई साहब आइए मैं आपका एक अकाउंट ओपन करता हूँ और फटाक से आपके अमाउंट को डिपॉजिट कर लेता हूँ। वैसे ही मैं जाता हूँ, मुझे लोन के लिए नीड है, लोन देने में हो सकता है थोड़ी बहुत ड्रामा करे, लेकिन ठीक है दे देते हैं। तो बैंक यहाँ पे क्या कर रही है, फंक्शन परफॉर्म कर रही है किस चीज़ का, ऑफ एक्सेप्टिंग पैसा एंड प्रोवाइडिंग पैसा, दैट इज लोन। समझ के? तो two most distinctive feature of a commercial bank is borrowing and lending. Borrow करना मीन्स हमसे वो पैसे ले रही है, डिपॉजिट जो हम कर रहे हैं, और हमें लेंड कर रही है मीन्स जो कि हमें लोन दे रही है। Rate of interest offered by bank to the depositor is called borrowing rate. चार परसेंट जो मिलता है तुम्हारे डिपॉजिट पे सेविंग अकाउंट पे मैंने बताया था। और अगर हमें लोन दे रही है, उस लोन पे जब बैंक इंटरेस्ट चार्ज करती है, दैट इज लेंडिंग रेट. और इसी बोरोइंग रेट और लेंडिंग रेट के जो बीच का डिफरेंस होता है, इसे नाम दिया जाता है स्प्रेड। क्वेश्चन पूछा जा सकता है व्हाट इज स्प्रेड, तो this is the difference between borrowing rate and lending rate. पूछा नहीं जाएगा लेकिन फिर भी बता दे रहा हूँ। चलो कुछ कमर्शियल बैंक हो गए, S B I, bank of Baroda, bank of India, Canara bank, central bank of India, union bank, I D B I bank, syndicate bank, corporation bank, UCO bank, Indian overseas bank, Indian bank, state bank of कुछ है यहाँ पे लिखा है, Allahabad bank, Dena bank, Vijaya bank, bank of Maharashtra, state bank of Bikaner and Jaipur, और ये है पंजाब एंड नेशनल बैंक। और भी होते हैं, पंजाब एंड सिंध बैंक भी होते हैं। तो बहुत सारे कमर्शियल बैंक अभी फ़िलहाल भारत में ऑपरेट कर रही हैं। शायद देना बैंक का पता नहीं, लेना देना ख़त्म है या जिंदा है पता नहीं मुझे, लेकिन ये सारे कुछ कमर्शियल बैंक जो कि अपने इंडियन इंडिया में ऑपरेट करती हैं, उसका मैंने एग्जाम्पल दे दिया। फिर से वही फंक्शंस दोहराते हुए इन्हीं को पढ़ना है, तो इसको मैं दोबारा से डिटेल में नहीं एक्सप्लेन करूंगा। जो भी मैंने तुम्हें स्टार्टिंग में बताया वही सेम फंक्शन कमर्शियल बैंक के भी होते हैं। बैंकिंग फंक्शन बताया ना, बस वही है यहाँ पे। अब बात करने वाले हैं father of the banks, that is central bank. और इंडिया के सेंट्रल बैंक की अगर मैं बात करूँ तो आरबीआई है।
और गवर्नर भाई साहब की बात करूँ तो शक्तिकांता दास है और इसे स्टैब्लिश किया गया था in the year first of April 1935 और इसे नेशनलाइज कर दिया गया था फ़र्स्ट ऑफ़ जनवरी 1949 को। इंपॉर्टेंट डेट की और बात करूँ तो इसका एक्ट है 1934। हेडक्वार्टर की अगर बात की जाए तो ये मुंबई में सिचुएटेड है। तो reserve bank of India existence में कब आया था, यहाँ से क्वेश्चन अराइज हो सकता है। तो first of April 1935 according to the provision of RBI act 1934। Act याद रखने की यहाँ पे बात हो रही है। सेंट्रल ऑफ़िस जो है इसका इनकॉर्पोरेट हुआ था सबसे पहले कोलकाता में, फिर धीरे धीरे लेटर ऑन ये मूव करता गया बॉम्बे और बेसिकली अभी कहाँ है, मुंबई में, नाम चेंज कर दिया गया। तो सेंट्रल ऑफ़िस इसका कहाँ पे है, मुंबई में है और इसके जो गवर्नर है वो पॉलिसीज़ फॉर्मुलेट करते हैं। और अगर गवर्नर की बात की जाए तो गवर्नर कौन है, शक्तिकांता दास। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, कुछ एक मैं यहाँ पे तुम्हें जस्ट एक टाइमलाइन दिखाने जा रहा हूँ। ब्रिटिश आरबीआई एक्ट का पास हुआ था 1934 में, फिर इसे कैलकाटा में स्टैब्लिश किया था 1935 में। आरबीआई के हेडक्वार्टर को कैलकाटा से बॉम्बे कब मूव किया 1937 में, फिर फाइनली आरबीआई को नेशनलाइज कर दिया था कब, 1949 में। तो ये बेसिक कुछ चुटपुट सी बातें हैं जहाँ से क्वेश्चंस अराइज होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हो जाते हैं। समझ पा रहे हो मेरी बातों को? मैं कोशिश कर रहा हूँ कम से कम समय में तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी दे पाऊँ यहाँ पे, ठीक है। चलो अब बात करते हैं functions of RBI means functions of central bank. तो सबसे पहले ये क्या है, ये एक मॉनेटरी अथॉरिटी है। As a monetary authority the RBI is responsible for supervising the monetary policies, implementing the monetary policies and ensuring the price stability in the country with respect of the national economic growth. मतलब ये पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है कि मॉनेटरी पॉलिसीज कैसे काम करेगी, कैसे इम्प्लीमेंट करना है, कैसे इकोनॉमी में स्टेबिलिटी बनाए रखनी है, इन्फ्लेशन का सिचुएशन ना आ जाए, डिफ्लेशन ना हो जाए, ये सारी काम किसके कंधों पे होती है, तो RBI that is central bank के कंधों पे होती है। इन्हें ही नोट्स इशू करना होता है और इसे हम बैंकर टू दी गवर्नमेंट भी बोलते हैं। The RBI act as an agent, banker and adviser to the government of India and all the states. It performs all the banking functions of the central bank and state governments along with the tendering useful advice to the economic and the monetary policies. ये सरकार को भी एडवाइस प्रोवाइड करती, सरकार के जो इंपॉर्टेंट पैसे पैसे सरकार के इंपॉर्टेंट पैसे बोल रहा हूँ, सरकार को जो एडवाइसेस देने होते हैं वो सारी चीज़ें यहीं पे होती हैं। फिर अगर बात की जाए फॉरेन रिजर्व को मैनेज करने की, तो वो भी आरबीआई ही हैंडल करता है। जो भी इन, जो भी फॉरेन एक्सचेंज होंगे, फॉरेन रिजर्व्स होंगे, वो आरबीआई के कंट्रोल में ही होता है, वही इंचार्ज होती है।
चलो lender of the last resort की अगर मैं बात करूँ तो इट मीन्स जब आपके पैसे खत्म हो जाते हैं, आपके दोस्त पैसे नहीं दे रहे होते, तो लास्ट में आ जाते हैं आपके पिताजी। जाते हो कि पापा पापा पैसे की बहुत सख्त ज़रूरत है, पैसे कुछ दे दो। तो वैसे ही आरबीआई कहलाता है लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट। जब कमर्शियल बैंक्स को पैसे की नीड होती है, वो पहुँचते हैं अपने सेंट्रल बैंक के पास, तो सेंट्रल बैंक उन्हें पैसे देता है, इसलिए उनसे नाम दिया गया लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट। कुछ आरबीआई आरबीआई जो है कुछ डेवलपमेंटल फंक्शंस भी प्रोवाइड करते हैं, जैसे अलग-अलग फील्ड्स में, एग्रीकल्चर के फील्ड में, फाइनेंस के फील्ड में। साथ ही साथ ये कलेक्शन करती है और पब्लिकेशन करती है विद ऑफ वेरियस डेटाज, जैसे फाइनेंशियल रिपोर्ट्स हो गए, किसी भी बैंक से रिलेटेड कुछ बातें हो गई, ये कौन किसके किसके कौन किसके कंधों पे होता है, that is RBI. Credit supply, कितना क्रेडिट मार्केट में सप्लाई होगा, कैसे प्राइस पैसों का मूवमेंट होगा इकोनॉमी में, वो सारी बातें कौन करेगा, तो आरबीआई करता है। अब आ जाते हैं methods of credit and money supply. तो सबसे फर्स्ट इसमें आ जाता है क्वांटिटेटिव, जिसको कि हम लोग जनरल मेथड्स के नाम से जानते हैं, और दूसरा आ जाता है यहाँ पे क्वालिटेटिव, जिसे कि सेलेक्टिव मेथड्स के नाम से जानते हैं। क्वांटिटेटिव मेथड होता है बैंक रेट, दूसरा होता है ओपन मार्केट ऑपरेशन, और तीसरा आता है इसमें वेरिएबल कैश रिजर्व रेशियो। वहीं अगर बात की जाए क्वालिटेटिव, जिसको कि हम लोग सेलेक्टिव मेथड बोलते हैं, इसके अंदर टोटल छह बातें हमें याद रखनी है। Credit rationing, direct action, moral persuasion, publicity, regulation of consumer credit and marginal requirements on security loans. Basically कुछ खास नहीं है, जस्ट आसान है, समझ जाओगे। अब देखो तुम्हारे लिए होमवर्क यहाँ पे होगा। क्वांटिटेटिव मेजर्स में जैसे repo rate, bank rate, CRR, ये सारे जो भी करंट चल रहे होंगे उसको तुम अपने नोट्स में लिख लेना कहीं पे, हो सकता है क्वेश्चंस करंट सिनेरियो को देखते हुए पूछ लिया जाए उसमें। रेपो रेट की अगर बात की जाए तो it is the rate at which central bank gives money to the commercial bank. जब सेंट्रल बैंक कमर्शियल बैंक को देती है क्या पैसे फॉर द शॉर्ट टर्म, एक कम अरसे के लिए, कम टाइम के पीरियड के लिए, बिना किसी कोलैटरल के, तो उसको नाम दिया जाता है क्या, रेपो रेट। अगर रेपो रेट बढ़ता है तो इससे कहीं ना कहीं कैपेबिलिटी कम हो जाएगी किसकी, कमर्शियल बैंक की। मान लो तुम्हें यहाँ पे जो आरबीआई तुम्हें पैसे दे रही है ये हायर रेट्स पे दे रही है, तुम कौन, कमर्शियल बैंक, तो तुम कोशिश करोगे कि आरबीआई से अभी पैसे ना लो, कम पैसे लो। वहीं अगर आरबीआई रेपो रेट डिक्रीज कर देती है, तुम कोशिश करोगे ज़्यादा से ज़्यादा पैसे ले पैसे ले पाओ। तो आरबीआई भी कभी-कभी अगर उसे क्रेडिट इकोनॉमी में कंट्रोल करना होता है तो वो रेपो रेट को बढ़ा देती है। अगर इकोनॉमी में पैसे का फ्लो बढ़ाना होता है तो वो रेपो रेट को कम कर देती है, क्योंकि जैसे रेपो रेट कम होगा कमर्शियल बैंक पैसा लेने पहुँच जाएगी और अल्टीमेट आम जनता कमर्शियल बैंक से पैसे लेती है, वो सेंट्रल बैंक से जाकर पैसे नहीं लेती है। This is how credit control works. समझ गए कि अगर इन्फ्लेशन का सिचुएशन है, इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा पैसे हैं अभी, तो आरबीआई क्या करेगी, रेपो रेट बढ़ा देगी। रेपो रेट बढ़ाने से क्या होगा, कमर्शियल बैंक आरबीआई से पैसे नहीं ले पाएँगे। अब जब कमर्शियल बैंक के पास ही पैसे नहीं है तो आम जनता को वो कैसे पैसे दे पाएगी, अल्टीमेटली इकोनॉमी में पैसे की कमी हो जाएगी।
तो दैट इज़ रेपो रेट. अगर वहीं बात की जाए बैंक रेट की तो it is the rate at which central bank lend money to the commercial bank for long term purpose. यहाँ क्या देखा हमने, for short term purpose by keeping something as a collateral. यहाँ पे कोलैटरल रखा जा रहा है क्योंकि जा-, भाई जाहिर सी बात है भाई कि लंबे अरसे के लिए दे रहे हो तो कोलैटरल तो देना पड़ेगा। यहाँ पे रेपो रेट में हमने क्या देखा था, विदाउट एनी कोलैटरल की बात हो रही थी। तो वैसे ही बैंक रेट भी अगर बढ़ाते हैं तो लेंडिंग कैपेसिटी कहीं ना कहीं कमर्शियल बैंक की कम हो जाएगी और वो कम लोन ले पाएगी। रिवर्स रेपो रेट की अगर बात की जाए तो it is a rate at which commercial banks keep their reserves with the central bank in order to earn interest wilfully, इच्छा अनुसार। An increase in reverse repo rate induce commercial bank to keep reserve with the central bank. देखो कमर्शियल बैंक के पास जब एक्सेस पैसा हो जाता है, ज़्यादा पैसा हो जाता है, तो वो क्या करती है, सेंट्रल बैंक के पास जाती है, बोलती है लो भाई साहब मेरे पैसे आप अपने पास रखो, इसके बदले मुझे इंटरेस्ट देता रहना, आप देते रहना। तो अगर मान लो आरबीआई रिवर्स रेपो रेट बढ़ाती है तो कमर्शियल बैंक क्या करेगी, ज़्यादा से ज़्यादा पैसे रखेगी क्योंकि उसे उस पैसे पे ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्ट मिलेगा। अगर आरबीआई कम कर देती है तो कमर्शियल बैंक कम पैसे रखेगा। तो इस, इसके थ्रू भी क्रेडिट इकोनॉमी में कंट्रोल किया जाता है। नेक्स्ट आ जाता है लीगल रिजर्व रेशियो। इसके अंदर हमें पढ़ना है सीआरआर और एसएलआर। सीआरआर क्या है, ये अमाउंट ऑफ डिपॉजिट है which commercial banks are obliged to keep with the central bank. मतलब जरूरी हो जाता है for creating credit in economy. मतलब अगर आपके पास सौ रुपये आ रहा है तो इस सौ रुपये में से कुछ हिस्सा आपको कमर्शियल बैंक के पास रखना होता है। An increase in CRR decrease the money supply in the economy. वहीं अगर बात की जाए एसएलआर की तो it is the amount of deposits which commercial banks are obliged to keep themselves for credit creation process. मान लो मेरे पास, मैं एक कमर्शियल बैंक हूँ, मुझे हज़ार रुपये मेरे पास आते हैं और इन हज़ार रुपये में से मुझे रखने हैं खुद के पास सात सौ रुपये। सात सौ रुपये मैंने अपने पास रख लिया, चलो छः सौ मैं रख लेता हूँ अपने पास, और दो सौ मैंने रखा आरबीआई के पास और मैं इस सौ रुपये का लोन दूँगा बस। तो छः सौ जो मैं अपने पास रख रहा हूँ that is S L R, statutory liquidity requirement. दो सौ रख रहा हूँ आरबीआई के पास, दैट इज सी आर आर। तो बेसिकली समझ पा रहे हो क्या है सी आर आर और एस एल आर। अब अगर मान लो अगर आरबीआई जो है कि एसएलआर का लिमिट बढ़ा देती है, आरबीआई बोलती है कि पहले तो तुम आ, अपने डिपॉजिट का साठ परसेंट अपने पास एसएलआर रखते थे, अब तुम्हें अपने डिपॉजिट का सत्तर परसेंट एसएलआर रखना होगा। तो जाहिर सी बात है कमर्शियल बैंक कम लोन देगी मार्केट में, और कम लोन देगी तो मार्केट में पैसा भी कम उतरेगा, इन्फ्लेशन का सिचुएशन नहीं आएगा। वैसे ही आरबीआई ये भी बोल सकती है चलो तुम्हारे लिए मैं बल्ले बल्ले कर देता हूँ, पहले तुम्हें सत्तर परसेंट रखना होता था ना, अब तुम अपने इनिशियल डिपॉजिट्स का तुम मात्र मात्र पचास परसेंट ही डिपॉजिट रखो। S L R as S L R की बात कर रहा हूँ मैं। तो अगर तुम पाँच सौ रुपये डिपॉजिट रख रहे हो और सी आर आर जो है बीस परसेंट का रेट चल रहा है तो पाँच सौ प्लस बीस सात सौ और तुम्हारे पास बचेगा तो तुम इन तीन सौ को लोन दे सकते हो, इकॉनमी में ज़्यादा पैसा पहुँचा सकते हो। तो ऐसे काम करता है हमारा क्रेडिट क्रिएशन। समझ गए इस बात को? चलो। अब अगर मैं बात करूँ सेंट्रल बैंक और कमर्शियल बैंक के बीच के डिफरेंस की तो ये रहा तुम्हारा होमवर्क, इसे कवर अप कर लेना। और भी मैं कुछ होमवर्क तुम्हें देने वाला था। हम्म। देखो ये रेट मैंने यहाँ पे डाल रखे हैं, इसे एक बार देख लेना और करंट रेट से यार ज़रूर मैच करना। हो सकता है ये तुम वीडियो जब देख रहे हो तुम्हारे लिए ये रेट पुराना हो जाए। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारा नेक्स्ट जो कि है क्वालिटेटिव मेजर। इसमें होता है एक ओपन मार्केट ऑपरेशन और दूसरा होता है margin requirement. It refers to the sale and purchase of securities in the open market by the central bank to commercial bank and from commercial bank और पब्लिक। यहाँ पे सेंट्रल बैंक क्या करती है, ओपन मार्केट में सिक्योरिटीज बेचती है और खरीदती है फ्रॉम आम जनता एंड कमर्शियल बैंक। क्यों करती है? क्रेडिट को कंट्रोल करने के लिए। मान लो इकोनॉमी में इन्फ्लेशन का सिचुएशन चल रहा हो, ठीक है, इन्फ्लेशन का सिचुएशन चल रहा हो मतलब इकोनॉमी में ज़्यादा बहुत ज़्यादा पैसे अभी सर्कुलेशन में है, तो अब क्या करेगी सेंट्रल बैंक? सेंट्रल बैंक क्या करेगी, अपने सिक्योरिटीज़ अपने सिक्योरिटीज़ आम जनता के पास बेच देगी। जनता भी खुश कि यार चलो सेंट्रल बैंक सिक्योरिटीज़ बेच रहा, जल्दी से खरीद लेते हैं। जनता अपनी पैसे पहुंचा देगी सेंट्रल बैंक के पास और सिक्योरिटीज़ ले लेगी सेंट्रल बैंक के पास। लेकिन सेंट्रल बैंक ने क्या किया, सारे पैसे खींच लिए आम जनता से सिक्योरिटीज़ के बहाने। चलो दूसरा सिनेरियो समझते हैं। मान लो इकोनॉमी में डिफ्लेशन का सिचुएशन चल रहा है, पैसे की कमी है इकोनॉमी में। अब इकोनॉमी में कमी है, अब इकोनॉमी में अगर जब कमी है तो आरबीआई क्या करेगी, आरबीआई को खरीदना होगा सिक्योरिटीज, ठीक है। अब सिक्योरिटीज हैं इनके पास, सिक्योरिटीज इनके पास है, आरबीआई क्या करेगी, बोलेगी ये लो पैसे दस इतना रुपया मैं दे रहा हूँ, इतना तुम्हारे पूरे इकोनॉमी में। अब ऐसा नहीं था इंडिविजुअली डील करती है, इसका अलग एक पैटर्न होता है, स्ट्रक्चर होता है, इसके थ्रू होती है। तो ये लो पकड़ो इतना रुपया लो और अपने सिक्योरिटीज़ मुझे लाओ। सिक्योरिटीज़ आरबीआई ने ले ली और उसके बदले पूरे इकोनॉमी में पैसे पहुंचा दिए। तो ये होता है open market operations. RBI open market में सिक्योरिटीज़ की बेच और खरीद करती है।
मार्जिन रिक्वायरमेंट की अगर मैं बात करूँ तो it refers to the difference between the amount of loan and the market value of the securities offered against the loan. ये क्या है margin requirement? Basically margin requirement की अगर बात की जाए तो अगर तुम एक ज़मीन खरीदना है तुम्हें, ठीक है, और उस ज़मीन को खरीदने के लिए तुम्हें दस लाख का लोन चाहिए, दस लाख का लोन चाहिए, और तुम जाते हो कमर्शियल बैंक के पास कि मुझे दस लाख का लोन चाहिए, तो कमर्शियल बैंक तुम्हें क्या बोलेगी कि भाई साहब आपको कुछ ना कुछ एक कोलैटरल देना होगा, तुम अपना घर दस लाख का गिरवी रख देते हो, ठीक है, दस लाख के घर गिरवी रख देते हो, तो कमर्शियल बैंक क्या करेगी, तुम्हें दस लाख का लोन ना दे के सात लाख का ही लोन देगी, क्योंकि एक रिक्वायरमेंट होता है कि अगर तुम मान लो तुम्हारा दिवालिया निकल जाता है तो उस सिचुएशन में कमर्शियल बैंक जो है घर को बेचकर पैसे रिकवर कर सके। तो एक रिक्वायरमेंट होता है कि इतना तो मार्केट का जो वैल्यू है उससे तुमको कम ही लोन मिलेगा, समझ गए। ये होता है बेसिकली मार्जिन रिक्वायरमेंट। तो MONEY AND BANKING तुम्हारा मैंने दो वीडियोस में कवर अप करवा दिया, कोई खास था नहीं, नहीं MONEY AND BANKING अब कवर अप करेंगे मैक्रो इकोनॉमिक्स के नेक्स्ट वीडियो लेक्चर्स में, जो भी अपने आगे के चैप्टर्स होंगे मैंने अभी तक करवा दिया है। नेशनल इनकम एग्रीगेट हो गया, डिटर्मिनेशन वाला जो था, और MONEY BANKING मैंने कर, करवा दिया। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care.